भारत में टैक्सी का चलन कोई नया नहीं है। दशकों से टैक्सी उपलब्ध हैं। लेकिन बीते कुछ सालों में टैक्सी बुकिंग के तरीकों में बहुत बदलाव आया है। अब कई टैक्सी एग्रीगेटर आ गए हैं, जो आपको मोबाइल के जरिए ऑनलाइन टैक्सी बुकिंग की फैसिलिटी देते हैं। कई शहरों में कारों के साथ साथ बाइक टैक्सी भी उपलब्ध हैं। लेकिन अब आने वाला समय में कुछ नया होने वाला है। भारत में साल 2026 तक पहली electric air taxi शुरू हो सकती है। दैनिक भास्कर की एक खबर के अनुसार, देश की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिगो को ऑपरेट करने वाली इंटरग्लोब एंटरप्राइजेज ने अमेरिका की आर्चर एविएशन के साथ एमओयू साइन किया है। Archer aviation electric vertical take off और लैंडिंग एयरक्राफ्ट बनती है। दोनों कंपनियों के बीच हुए समझौते के तहत आर्चर के 200 विमान खरीदे जाएंगे। इसके एक विमान में चार लोगों के बैठने की क्षमता होगी, यानी ये चार सीटर एयर टैक्सी होगी। इनके लिए किसी रनवे की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये हेलीकॉप्टर की तरह वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकेंगे। आर्चर दावा करती है कि उसके विमान 240 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से 160 किलोमीटर तक की दूरी तय करने में सक्षम है। इस electric air taxi से दिल्ली के कनॉट प्लेस से गुड़गांव तक की 27 किलोमीटर की दूरी केवल सात मिनट में तय की जा सकेगी, जबकि मौजूदा समय में कार टैक्सी से इस दूरी को तय करने में लगभग डेढ़ घंटे का समय लग जाता है, जबकि बाइक टैक्सी पर फिलहाल दिल्ली में रोक है।